हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 22 फरवरी को हिंदी का पेपर देने जा रहे हैं, तो यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया जो वायरल पेपर है, इसका यहाँ पे आप लोग संपूर्ण हल जरूर देखें। यहाँ पे आप सभी को हिंदी का संपूर्ण हल कराने वाले हैं, तो इसका आप जरूर हल देख के ही आप कल 22 फरवरी को पेपर देने जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे आप सभी को संपूर्ण हल बताने वाले हैं। यहाँ पे देखिए, आपको समय जो मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा, आप सभी को पता हो गया होगा। देखिए फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया जाता है, इसमें से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में पचास से साठ प्रतिशत तक क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आपको प्रत्येक क्वेश्चन को पूरा डिटेल में आपको लिख के पूरा बताएंगे, उसका एक बार आप संपूर्ण हल देख लीजिए। और 21 फरवरी के आज रात को इसको आप देख के चले जाइए। 22 फरवरी को आपका पेपर 100 परसेंटेज इसी पेपर में से फंसेगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ निर्देश दिए जाते हैं। तो पहला निर्देश इसमें यह है कि आपको 15 मिनट जो रहेगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय रहता है। आपके जो प्रश्न पत्र रहेगा इसमें दो खंड होंगे, खंड अ और खंड ब होगा। खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, ठीक है, जिसे ओ एम आर सीट पर इसका आंसर आपको नीला पेन या काला बाल पॉइंट से ही आपको देना रहेगा। अगला पॉइंट आपका है कि खंड अ जो है इसमें जो बहुविकल्पी प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, ठीक है। अगला निर्देश आपको है कि ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार का काटना नहीं है, न उस पर इरेजर का प्रयोग करना है, न उस पर वाइटनर का प्रयोग करना है, यानी इन सब का प्रयोग आपको जो एम आर सीट होगा इस पर नहीं करना है। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके अंक निर्धारित किए गए हैं। ये इसके कुछ निर्देश थे, एकदम सेम टू सेम यही निर्देश कल के पेपर में आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे एक बार और बता दें कि आप इस पेपर का संपूर्ण हल जरूर देखें। आपको बार बार कह रहे हैं कि 2023 में बता दें कि 2023 में जो पेपर हुआ था, यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया था, मैक्सिमम क्वेश्चन आया था। तो आपके 22 फरवरी जो हिंदी का पेपर है, आपके मॉडल पेपर में से ही मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा। तो आप आज के रात इस पेपर को सिर्फ देख के कल पेपर देने चले जाइए, ठीक है। यहाँ पे देखिए बहुविकल्पी प्रश्न है, टोटल 20 पूर्णांक इसका है। पहला प्रश्न आपका है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? तो आप सभी को पता है कि बाबू गुलाब राय हैं जो द्विवेदी युग के लेखक हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सिर्फ एक बार देख लीजिए, सभी प्रश्न आपको याद हो जाएंगे। दूसरा देखिए, चिंतामणि किस विधा की रचना है? तो चिंतामणि आप सभी को पता है कि निबंध क्या है, चिंतामणि निबंध है। चिंतामणि किसके द्वारा लिखा गया है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखा गया है। और चिंतामणि है क्या? तो निबंध है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, गबन किसकी रचना है? तो आप सभी को पता है कि गबन किसकी रचना है, तो गबन मुंशी प्रेमचंद्र जी की रचना है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप कि शुक्ल युग की समय अवधि मानी जाती है। आपको ये प्रश्न कई बार करा चुके हैं, आपको ये प्रश्न एकदम रटा गया होगा कि शुक्ल युग की जो समय अवधि होती है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच का जो समय होता है शुक्ल युग का समय अवधि कहलाता है। अगला प्रश्न देखिए, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? आप सभी को पता है कि एक आत्मकथा है, तो नीड़ का निर्माण क्या है आपका? एक आत्मकथा है। अगला प्रश्न छठवां नंबर का देखिए, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए ऑप्शन है आपका द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, प्रगतिवादी युग या छायावादी युग। तो प्रिय प्रवास जो है द्विवेदी युग के है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, मधुशाला किसकी रचना है? तो आप सभी को ये प्रश्न कई बार करा चुके हैं कि मधुशाला जो है हरिवंश राय बच्चन की है, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को प्रश्न एक कई बार करा चुके हैं, बस आपको रिवीजन टाइप करा दे रहे हैं कि आप इसको एक बार सिर्फ देख के कल पेपर में चले जाइए, जिससे आपके सामने एक क्वेश्चन आता है तो आप तुरंत उसका टिक लगा दें। तो यहाँ पे रिवीजन टाइप करा रहे हैं, ठीक है। आठवां देखिए, भारत भारती किसकी रचना है? तो भारत भारती आप सभी को पता है कि किसकी रचना है, तो मैथिली शरण गुप्त की है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कि आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है? तो आधुनिक काल जो होता है अट्ठारह से लेकर अब तक का जो समय है आधुनिक काल माना जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए दसवां नंबर का कि मतीराम किस युग के कवि है? आपको बताना है कि मतीराम जो है किस युग के कवि है। तो ये आपके जो है रीति काल के हैं। किस काल के हैं? तो रीति काल के। तो मतीराम जो है रीति काल के कवि हैं, याद करना होगा तो आप र से रीति काल याद कर सकते हैं ट्रिक बना के। अगला प्रश्न देखिए, हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है? तो हास्य रस का अस्थायी भाव शोक है, ठीक। अगला देखिए प्रश्न आपका, सोहत ओढ़े पीत पात श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आतो प्रयोग प्रकाश। यहाँ जब आपके वाक्य में मनो जनु जानो इस तरह कोई शब्द आता है तो समझ लीजिएगा वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि सोहत ओढ़े पीत पात श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आता प्रयोग प्रकाश में आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगला प्रश्न देखिए, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो रोला पूछे चाहे सोरठा पूछे उसमें चार चरण होते हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला चौदह नंबर देखिए कि आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए उपसर्ग का मतलब होता है कि जब कोई शब्द देता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है वही उपसर्ग कहलाता है। यहाँ पे कौन सा उपसर्ग है? आ है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी वाला सही हो जाएगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का ये एकदम इंपॉर्टेंट कर लीजिए इस साल के क्वेश्चन के लिए, इसको एकदम रट लीजिए। पंद्रह क्वेश्चन, रचना के आधार पर वाक्य कितने भेद होते हैं इसे जरूर आप एकदम याद कर लीजिए, इसको इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ठीक है। तो रचना के आधार पर जो वाक्य है आपके तीन हैं, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसमें आपका आता है संयुक्त वाक्य, बता देते हैं तीनों, संयुक्त वाक्य आता है, मिश्रित वाक्य आ जाता है, इसके अलावा एक सरल वाक्य आ जाता है, ठीक है। तो तीन वाक्य होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। ये क्या होता है, रचना के आधार पर इसके तीन भेद होते हैं। इसको एकदम इंपॉर्टेंट करके एकदम याद कर लीजिए। सोलह नंबर, पीताम्बर में कौन सा समास है? देखिए आपका भगवान का नाम इस तरह आ जाए, ठीक है, जैसे पीताम्बर आ गया, किसी भगवान का नाम आता है तो वहाँ पे हमेशा बहुव्रीहि समास होता है, जिसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आंसू का तत्सम रूप होगा, तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं। देखिए आंसू का तत्सम पूछा है तो आंसू का तत्सम क्या हो जाएगा, आपका अश्रु हो जाएगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी ऑप्शन से, अरे ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए कर्तृवाच्य में किसकी प्रधानता होती है, तो देखिए यहाँ पे कर्ति लिखा है, तो कर्ति मतलब समझिएगा कर, कर्ति मतलब कर, कर्ता, ठीक है, कर्ति मतलब क्या समझिएगा, कर्ता, यानी कि जब कर्तृवाच्य देगा तो उसमें कर्ता की प्रधानता होती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का, कि ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति आपको बताना है कि ताभ्य शब्द में विभक्ति वचन कौन सा है। तो देखिए ताभ्य में आपका चतुर्थी विभक्ति बहुवचन होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बीसवां नंबर, निम्नलिखित में से सर्वनाम आपको बताना है। तो देखिए संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग होता है वही सर्वनाम कहलाता है। तो देखिए वह क्या हो जाएगा, आपका सर्वनाम हो जाएगा, जैसे वह आ गया, मैं आ जाएगा, हम आ जाएंगे, ठीक है, तुम आ जाएगा, ये सब क्या होते हैं, सर्वनाम कहलाते हैं, जितने शब्द बताए हैं। यहाँ पे एक प्रश्न फ्रेंड्स और याद रखिएगा, एक कर्तृवाच्य होता है, एक कर्मवाच्य होता है। क्या होता है, कर्मवाच्य। कर्म कर्तृवाच्य पूछेगा तो कर्ता की प्रधानता, कर्मवाच्य पूछेगा तो कर्म की प्रधानता होती है। ये दोनों प्रश्नों का आप तैयार कर लीजिए। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सिर्फ एक बार देख लीजिए, यही पेपर में हंड्रेड परसेंटेज आएगा। देखिए खंड ब है जिसमें वर्णात्मक टोटल पचास नंबर का प्रश्न रहने वाला है। निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, उसका आंसर देना है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पहले गद्यांश को ध्यान से पढ़िएगा जी। देखिए आपको पढ़ के बताते हैं। यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोग में ही मित्रता हो सकती। जैसे ही मित्रता शब्द आपको वाक्य में मिलेगा तुरंत समझ लीजिएगा पाठ का नाम आपका क्या है, मित्रता है, और इसके लेखक कौन है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल।
शुक्ल जी हैं। तो देखिए अब ये पूरे वाक्य को यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ लीजिएगा, आपको पाठ का नाम पता चल गया, मित्रता है, और लेखक कौन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। अब यहाँ से आपको क्या करना है, पहले संदर्भ लिखना है। तो देखिए बोर्ड के एग्जाम में आप कैसे लिखेंगे, पूरे प्रश्नों का आंसर आप देखिए ध्यान से। देखिए आपके लिए लिख के पहले से रखे हैं, जिससे आप कम से कम समय में सभी प्रश्नों का रिवीजन करा दें आप सभी को। देखिए संदर्भ जब लिखेंगे, लिखिए प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के हिंदी के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। इस तरह आपको संदर्भ लिखना है। टोटल इस पर दो नंबर आपको मिलने वाला है। अब देखिए ये जो रेखांकित अंश है इसकी व्याख्या करना है यहाँ तक, ठीक है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। तो आपको हेडिंग यही बना, देखिए सेकेंड वाला प्रश्न है और हेडिंग यही बनाएंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या। यहाँ तक आपका हेडिंग हो जाएगा। यहाँ तक आप हेडिंग बनाइए कि रेखांकित अंश की व्याख्या, और उसे अपने शब्दों में देखिए इसकी व्याख्या कैसे करेंगे। लेखक का कहना है कि एक समान रुचि व स्वभाव के लोगों में ही मित्रता नहीं हो सकती है, बल्कि समाज में इसके विपरीत दो विभिन्न दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्तियों में भी मित्रता हो सकती है। ठीक है, अब देखिए देखने को मिलती है। फिर इसके बाद आप लिखेंगे कि व्यक्ति चाहता है कि जो गुण उसमें नहीं है उन्हीं गुणों से युक्त व्यक्ति से मित्रता बढ़ाई जाए, जिससे जीवन में कठिन समय आने पर वह उनसे सहायता व मार्गदर्शन प्राप्त कर सके। तो इस तरह आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है। फिर यहाँ पे है कि लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। तो इसका आंसर देखिए कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश के अनुसार व्यक्ति समाज में विभिन्नता देखकर ही एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपको देना था पेपर में, ठीक है। और ये पेपर में आपके बहुत रिपीट होगा और ये मॉडल पेपर का क्वेश्चन है, तो आपको हंड्रेड परसेंटेज बाईस फरवरी कल के एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। इन सभी क्वेश्चनों का आप जरूर एक बार ध्यान से देख लीजिए। चलिए आपको अथवाला भी करा देते हैं। ऊपर वाला क्वेश्चन ना आए तो हो सकता है कि ये आपका अथवाला क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में आ जाए, तो इस प्रश्न को भी आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। पहले यहाँ से लेके यहाँ तक वाक्य को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए, हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख नहीं मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके, यह असंभव है। फिर फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंधा बना रहा है। देखिए वाक्य को पढ़िए, वाक्य को पढ़ने के बाद प्रश्न देखिए यहाँ पे पूछा क्या है प्रश्न, यहाँ पे गद्यांश पूछा है, गद्यांश अंक गद्यांश की रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर देखिए प्रश्न में ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया है। देखिए यहाँ पे ममता शब्द मिला, ममता से तुरंत समझिएगा किसने कौन से पाठ से लिया गया है, ममता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक कौन है, तो ममता के जो पाठ का लेखक का नाम है जयशंकर प्रसाद जी हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। ठीक है, अब देखिए मिल गया तो अब इसका कैसे व्याख्या करेंगे सब आपको बता देते हैं। ठीक है, देखिए यही प्रश्न है, इसका आप कैसे व्याख्या करेंगे, तो यहाँ पे देखिए पहले नंबर का संदर्भ इसी तरह लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित ममता शीर्षक नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी, ऐसे लिखना है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या जो होता है अपने शब्दों में करना रहता है। देखिए कैसे करेंगे, सिर्फ एक बार पढ़ लीजिए, ये प्रश्न आपके सामने आता है तो अपने शब्दों में इसे लिख लेंगे। जैसे देखिए, हे भगवान, मेरे इस पिता को धिक्कार है जिसने मुसीबत के समय के लिए अपना ईमान धर्म बेचकर घूस के रूप में यह विपुल स्वर्ण राशि प्राप्त की है। मेरे यह पिता भी कितने मूर्ख हैं कि जो यह नहीं जानते हैं कि हम अपनी इच्छा से कुछ नहीं कर सकते। यदि हमारे भाग्य में मुसीबत है तो उसे किसी भी स्थिति में टाला नहीं जा सकता है। सारे संसार की धन संपत्ति हमें उस मुसीबत को छुटकारा नहीं दिला सकती है। इस विपत्ति को देने वाले परम शक्तिशाली परम पिता परमात्मा ही तो हैं जो संसार का संचालन करते हैं। जब उसने विपत्ति दी है तो उसे किसी भी स्थिति में टाला नहीं जा सकता है। ठीक है, यदि हम उसके विरुद्ध कुछ करते हैं तो यह हमारा उसके प्रति दुस्साहस ही तो है। वह अपने पिता से कहती है कि पिताजी, आपने यह इच्छा यह अच्छा कार्य नहीं किया। यदि भविष्य में विपत्ति आती है तो हम भीख मांगकर अपना पेट पालन कर सकते हैं। इस घूस लेने से तो वह भीख मांगना कहीं श्रेष्ठ होता है। क्या आपको इस संसार पर यह भी भरोसा नहीं रहा कि कल को भिखारी को भीख भी न मिलेगी? यह आपको यह सोच सोचना है तो गलत है। ममता ने अपने पिता से कह कहती है कि पिताजी इसे वापस कर दीजिए, सोने की चमक मेरी आंखों को अंधा बना रही है। इस तरह क्या करना है आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना रहेगा फ्रेंड्स। ठीक है, देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। आपको यहाँ पे पद्यांश दिया है। अब इस पद्यांश देखिए ये टोटल कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का है। इसमें भी आपसे तीन प्रश्न पूछेगा, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का है। जैसे देखिए इस पद्यांश जो दिया इसे पढ़ते ही आपको पाठ का नाम और लेखक का नाम, कवि का नाम पता चल जाएगा। चलिए आपको पढ़ के बताते हैं, उसमें आपको बताते हैं। चरण कमल बंदो हरिराई जाकी कृपा पंगु गिरी लय हो। ठीक है, देखिए, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदो ही पाई। देखिए यहाँ पे मिला सूरदास, इसका मतलब इसके लेखक कौन है? सूरदास जी हैं। और पाठ का नाम क्या है? सूरसागर। क्या है? सूरसागर। अब देखिए यहाँ पे भी आपको पद्यांश का संदर्भ लिखना है और अंश की व्याख्या करना, रेखांकित अंश की, इसमें कौन सा अलंकार है ये आपको बताना है। तो चलिए इसको हल करके आपको बताते हैं। इसकी देखिए कैसे आप हल करेंगे। देखिए यहाँ पे चरण कमल बंधु हरिराई का है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ देखिए आपसे पाठ का नाम और जैसे पाठ का नाम आपको पता चलेगा सूरसागर है, इसके लेखक कौन है? सूरदास है। तो आप लिख सकते हैं प्रस्तुत पद्यांश हमा प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के सूरसागर नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेख जिसके रचयिता क्या है? सूरदास जी हैं। इस तरह आप लिख दीजिएगा। देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। मैं उस ईश्वर के कमलवत चरणों की वंदना करती हूँ जिनकी कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत पर चढ़ जाता है, अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा व्यक्ति सुनने लगता है, गूंगा व्यक्ति बोलने लगता है और निर्धन व्यक्ति सिर पर छत धारण कर चलने लगता है। ठीक है, इस प्रकार से आपको करना रहता है। फिर इसमें अलंकार पूछा था, तो इसमें कौन सा अलंकार है? तो रूपक अलंकार है और अनुप्रास अलंकार है, यानी दोनों अलंकार इस वाले वाक्य में प्रयोग किया गया है। तो रूपक अलंकार और अनुप्रास अलंकार दोनों अलंकार है। ठीक है, तो इस तरह आपको क्या इसका आंसर आपको देना रहेगा। ठीक है, देखिए इसी प्रकार से आपको अथवा में भी सवाल दिया है। इस सवाल इस प्रश्न को भी आप पूरा तैयार कर देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ लीजिए, इसे आप जरूर पढ़ के जाइएगा ना कि सुनी सुंदर वैन सुधारस साने सिया सयानी है जानकी जा जानकी जानी भली। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, इसमें भी आपको संदर्भ पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या पूछता है, इसमें भी आपको अलंकार पूछता है। इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए, जो प्रश्न बताए इसको हंड्रेड परसेंटेज तैयार कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। टोटल पाँच नंबर का रहेगा। तो चलिए आपको संदर्भ लिखने का तरीका और हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे आपको बताते हैं। देखिए आप क्या कीजिए कि यहाँ से लेके यहाँ तक पहले इसको पढ़िएगा और इसी को पहले संदर्भ लिखना है। तो देखिए जब भी आपको नगर अगर शब्द मिले तो यहाँ पे कौन सा होता है? वाराणसी होता है। कौन सा पाठ है ये? वाराणसी, वाराणसी पाठ से। अब देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे और व्याख्या कैसे करेंगे। तो आप लिखेंगे संदर्भ, देखिए कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। हिंदी अनुवाद जो करेंगे कैसे करेंगे?
यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश चारों ओर फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहीं आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया। इस प्रकार से इसको क्या करना है, हिंदी में इसका अनुवाद करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप इसको पढ़ के आपको बता दें कि वाराणसी पाठ से लिया गया है, तो इसका संदर्भ भी लिख दीजिएगा और हिंदी में अनुवाद जैसे बोले उस तरह हिंदी में अनुवाद भी कर दीजिएगा। देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है अथवा में, इस प्रश्न को भी आपको बता देते हैं कि दोनों में से कोई भी एक प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है तो उसे आप हल कर लें। ये देखिए मानव जीवनस्य संस्करण संस्कृति अस्माकं पूर्वजा मानव मानव जीवन संस्कृति महानता प्रयत्न अकुर्वन् तो अस्माकं जीवनस्य संस्करणान् यान् आचारान् विचारान् च आदर्शयान् तत् सर्व अस्माकं संस्कृति। अब देखिए इसका कैसे आप करेंगे हिंदी में अनुवाद। देखिए आप इस तरह मानव जीवनस्य लिख लीजिएगा, अस्माकं संस्कृति इस तरह लिख लीजिएगा। लिखने के बाद देखिए संदर्भ कैसे लिखना है, तो प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। बस इतना ही आपको लिखना है, ठीक है। आपको संदर्भ में सिर्फ इतना ही लिखना है। अब हिंदी अनुवाद देखिए, जो लिखा है उसका हिंदी में अनुवाद क्या होगा आपका, कि मानव जीवन का संस्कार करना है संस्कृति कहलाता है, ठीक है। मानव जीवन का संस्कार करना ही संस्कृति कहलाता है। हमारे पूर्वजों ने मानव जीवन का संस्कार करने के लिए बहुत प्रयत्न किया था। उन्होंने हमारे जीवन के संस्कार के लिए जीव जिन आचारों विचारों का प्रदर्शन किया वह वही सब हमारी संस्कृति है। यानी इस प्रकार से क्या करना है आपको संस्कृति में इस तरह उसका हिंदी में अनुवाद करना रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले प्रश्न को भी देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना। टोटल कितने नंबर का ये प्रश्न है, पाँच नंबर का है। अब यहाँ पे पद्यांश से अब पद्यांश को पढ़िए। मानम हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न सोचती। जैसे आपको भवती मिल जाए, हित्वा मिल, मानव मिल जाए, तो इस तरह बताया था ना कि ये किसका है, जीवन सूत्राणी के पाठ का है। किसका पाठ का है, जीवन सूत्राणी पाठ का है। ये जीवन सूत्राणी पाठ से लिया गया है। अब देखिए इसका आपको क्या करना है कि संदर्भ कैसे लिखेंगे, हिंदी में अनुवाद कैसे होगा। तो देखिए यहाँ तक पढ़े हैं, फिर यहाँ तक पढ़ लीजिए। कामम हित्वार्थवान भवति लोभम हित्वा सुखी भवेत। अब देखिए इसका हिंदी में जब अनुवाद करना रहेगा तो आप कैसे करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए आपको बता देते हैं, हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो क्या होगा कि अभिमान को छोड़ना प्रिय होता है और क्रोध को छोड़कर शोक नहीं करना करता है।
कामना को छोड़कर धनवान होता है और लोभ को छोड़कर सुखी होता है। ठीक है, इस प्रकार से क्या करना है, इसका आपको हिंदी में अनुवाद करना रहता है। संदर्भ जैसे बताया आपको, संदर्भ तो उसी तरह लिखना है कि प्रस्तुत गद्य प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी पाठ से लिया गया। किसके? जीवन सूत्राणी पाठ से। इस तरह करना रहेगा। ठीक है, जीवन सूत्राणी पाठ से लिया गया है। ठीक है, देखिए आपका अथवा में भी दिया है, दोनों में से कोई एक ही प्रश्न करना रहता है, लेकिन हम आप सभी को पूरे प्रश्नों को हल बता रहे हैं कि इसमें से कोई भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कल के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। देखिए सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भाग भवेत्। तो देखिए इसका कैसे आप लिखेंगे, संदर्भ लिखने का तरीका वही है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। ये हो गया इसका संदर्भ। हिंदी में अनुवाद इसका क्या होगा कि सभी सुखी हो, सब लोग सब रोग रहित हो, सब कल्याण को देखें, कोई भी दुखी न हो। इसका इस प्रकार से आपको हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। ठीक है, देखिए आपका पांचवा नंबर का जो सवाल है यह आपके तीन नंबर का रहेगा। क्या है? अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। ठीक है, अब खंड काव्य है तो चलिए आपको बताते हैं। देखिए आपका क वाला प्रश्न क्या है कि मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण लिखने के लिए। देखिए गांधी जी का चरित्र चित्रण कहे या सवाल में आपसे कहते प्रथम सर्ग, क्या कहे? प्रथम सर्ग। दोनों में से या प्रथम सर्ग कहे या इस सवाल में एक सवाल आपसे पूछ सकता नायक का चरित्र चित्रण किसका कहता है? नायक का। ठीक है, यहाँ पे देखिए नायक का चरित्र चित्रण, तो देखिए नायक का चरित्र चित्रण कहे या प्रथम सर्ग कहे या गांधी जी का चरित्र चित्रण कहे, तो जो एक प्रश्न बता रहे हैं ये तीन प्रश्नों का आंसर आपका एक ही प्रश्न का है। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको ये बार बार करा रहे हैं, जिससे ये आप बार बार यदि पेपर देखोगे तो ये प्रश्न आपको एकदम याद हो गया होगा कि नायक का चरित्र चित्रण या महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्रण या प्रथम सर्ग कहे, उसका भी आंसर यही होगा। क्या लिखेंगे कि गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की ही महान घटना है। अपने गरिमामय एवं अलौकिक चरित्र बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। इस खंडकाव्य के नायक गांधी जी हैं। प्रस्तुत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषताएं हैं। अब कौन कौन सी विशेषता है? वो दिव्य पुरुष, हरिजनों के उद्धारक, मातृभक्त, महान देशभक्त, ये इनकी कुछ विशेषताएं हैं। अब देखिए आप क्या करेंगे, इतना करने के बाद अब दिव्य पुरुष हैं तो उसके बारे में एक दो लाइन लिखेंगे, जैसे महात्मा गांधी महापुरुष पृथ्वी पर अवतार के रूप में प्रकट हुए हुए जो पृथ्वी के दुखों का हरण करने के लिए आते हैं। इस प्रकार गांधी साधारण पुरुष न होकर दिव्य पुरुष कहलाए। अगला प्रश्न, हरिजनों के उद्धारक के रूप में कैसे यह है? महात्मा गांधी ने जीवन प्रयत्न दलितों, पिछड़ों तथा हरिजनों को, ठीक है, हरिजनों को गले लगाया। गांधी के जीवन का मुख्य उद्देश्य भी हरिजनों का उद्धार करना था। मातृभक्त, गांधी जी माँ के प्रति श्रद्धा और भक्ति की भावना रखते थे। गांधी जी ने उदारता, परोपकार, दया तथा असत्यता आदि गुणों को माँ से ही सीखा था। इस प्रकार से आप क्या करेंगे, जितने भी गांधी जी के बारे में कुछ विशेषताएं जानते हैं आपको लिखना रहता है, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा जितने भी आपके खंड खंड आपको नजर आ रहे हैं, ये सभी प्रश्न आपके छोड़ देना है, ये सभी प्रश्न आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको सभी प्रश्न तक छोड़ना है, बस एक खंड का भी जो बताया वही करना रहता है। अब देखिए छठवां नंबर का जो प्रश्न है, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। टोटल पाँच नंबर का। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय आपके कल के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। चलिए आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय आप सभी को बताते हैं। देखिए आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय लिखना है तो पहले संक्षिप्त परिचय बस इनका जैसे याद रखिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल नाम अठारह सौ चौरासी ईस्वी में जन्म हुआ। जन्म स्थान जो हुआ था बस्ती जिला अगोना गांव उत्तर प्रदेश में। पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। मृत्यु उन्नीस सौ इकतालीस। ये संक्षिप्त परिचय आपको अच्छे से याद होना चाहिए। फिर इसके बाद जीवन परिचय जो अपने शब्दों में लिखना है कैसे लिखेंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई। ये सरकारी नौकरी करने लगे, लेकिन कुछ समय के बाद मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला अध्यापक हो गए। बाद में स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, संस्कृति, उर्दू, अब देखिए उर्दू व फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। काशी नगरी प्रचारी सभा से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादन का कार्यभार संभाला। शुक्ल जी के निबंध, आलोचना, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि स्थान है। स्वास्थ्य का दौरा पड़ने के कारण उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। अब देखिए इसके बाद इनकी कुछ रचनाएं हैं, जैसे चिंतामणि निबंध है, विचार भी थी, रसमीमांसा, त्रिवेणी, सूरदास, संपादक में तुलसी ग्रंथावली, जायसी ग्रंथावली, आनंद कादम्बनी, इस तरह इनकी रचनाएं कुछ लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये था आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय। अब देखिए आपसे अगला प्रश्न जो बोर्ड के एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेगा छठवां नंबर का, ये भी आपका टोटल पाँच नंबर का रहेगा। दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए अपनी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी हो गए, सुमित्रानंद पंत हो गए, महाकवि सूरदास हो गए। आपको महा तुलसीदास जी का जीवन परिचय करा चुके हैं, अब आपको कराते हैं सूरदास का जीवन परिचय, ठीक है। देखिए सूरदास का जीवन परिचय आप कैसे लिखेंगे। देखिए सूरदास का जीवन परिचय लिखना रहेगा तो पहले संक्षिप्त परिचय इधर लिखिएगा और यहाँ पे डाल दीजिएगा सूरदास। अब यहाँ पे देखिए जन्म कब हुआ था सूरदास का, था चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में। जन्म स्थान कहाँ पे है, रुनकता में है। पिता का नाम रामदास सारस्वत है। गुरु कौन है, तो वल्लभाचार्य हैं। मृत्यु कब हुआ था, पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। और उनकी रचनाएं क्या थी, सूरसागर, सूरसावली, साहित्य लहरी, इनकी रचनाएं थी। अब देखिए इनका जीवन परिचय कैसे लिखेंगे। सूरदास का जन्म रुनकता नामक गांव में चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। विद्वानों में इनके जन्मांध होने के संबंध में मतभेद है, यानी कि वो जन्म से ही अंधे थे ऐसा कहना कवियों में क्या है, मतभेद है, ठीक है। सूरदास ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे। यह गांव में रहकर संगीत का अध्ययन किए। सत्संग के प्रभाव से उन्हें धर्मशास्त्रों का ज्ञान हो गया। इन्होंने अपने गुरु वल्लभाचार्य को एक स्वरचित पद सुनाया, जिस पर प्रसन्न होकर उन्हें कृष्ण लीला को छंदबद्ध करने का सुझाव दिया। सूरदास जी अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। इनकी मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी को के आसपास हुआ था, ठीक है, पंद्रह सौ तिरासी के आसपास। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं सूरसागर, सूरसावली, साहित्य लहरी, ये क्या इनकी प्रमुख रचना है। तो आप सूरदास का जीवन परिचय एक बार देख लीजिए, आपको ये जीवन परिचय देखते देखते याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपका सातवां नंबर का जो प्रश्न है कि अपनी पाठ्य पुस्तक में कंठस्थ कोई श्लोक लिखी जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, टोटल दो नंबर का रहेगा। चलिए देखिए यहाँ पे आपको दो श्लोक बता देते हैं, इन दोनों श्लोकों को एक बार देख लीजिए, इन दोनों में से कोई एक श्लोक आप लिख दीजिएगा जो आपको उस समय याद हो। जैसे पहला श्लोक क्या है, मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च विभूषणम कौपिनम यत्र कौशयम सा काशी केन मियते। अगला है कि ये नहीं याद है ये याद है सही लिख दीजिएगा। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। इन दोनों में से कोई एक भी आपको जो याद होगा श्लोक वो लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपके सामने आठवां नंबर का जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना है, आपको दो नंबर मिलेगा। देखिए आपका पहला है कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, इसका आप उत्तर कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए आप इसका उत्तर लिखिएगा कि विश्वस्य, यहाँ क्या लिखेंगे, विश्वस्य विश्वस्य स्रष्टा, यहाँ लिखिएगा स्रष्टा ईश्वर, ईश्वर अस्ति, अस्ति। फिर लिखिएगा इति भारती, इति भारती संस्कृत, संस्कृत मूलम किम अस्ति, मूलम अस्ति। ठीक है, ये पहले का जवाब ये हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका अगला प्रश्न है पुरुराजा का आसीत। ठीक है, देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका कि पुरुराजा, ठीक है, यहाँ पे देखिए पुरुराजा भारतस्य एक वीर नृप, ठीक है, नृप आसीत। यहाँ क्या लिखेंगे आप, आसीत लिखिएगा, आसीत। ठीक है, चंद्रशेखर का आसीत, तो देखिए अब चंद्रशेखर के बारे में लिखा है तो चंद्रशेखर का आसीत, चंद्रशेखर क्या थे, तो क्रांतिकारी। तो यहाँ पे क की जगह पे सिर्फ क्रांतिकारी लिख लीजिएगा, क्रांतिकारी। ठीक है, तो चंद्रशेखर क्रांतिकारी आसीत ना, चंद्रशेखर क्रांतिकारी थे। ठीक है, अब देखिए वीरा केन पूज्यते, तो वीरा किसको पूजा करते थे, इस केन की जगह आप क्या लिख लीजिएगा, बस वीरा वीरेण लिख दीजिएगा। क्या लिख देना है यहाँ पे, वीरेण, वीरा वीरेण, यानी कि वीरा वीरेण पूज्यते, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको लिखना था। प्रश्न नंबर नौ देखिए, टोटल ये सात नंबर का रहेगा। यहाँ से आपको निबंध पूछा है, पर्यावरण संरक्षण के उपाय, आतंकवाद कारण एवं निवारण, जनसंख्या लाभ एवं हानि, नारी शक्तिकरण, इन सभी के बारे में आपको निबंध कई बार करा चुके हैं, निबंध आप तैयार करके जरूर चले जाइएगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर दसवां नंबर का है, सबसे इम्पोर्टेंट ये है, आप इन दोनों पत्र को जरूर तैयार कर लीजिए। इसमें से एक पत्र कल के पेपर में आपको देखने के लिए मिलेगा कि अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखिए। टोटल चार नंबर का ये प्रश्न रहेगा। अथवा में दिया है कि चाहे इस प्रश्न को कीजिएगा या इसके अलावा इसको कर सकते हैं। उत्तर मध्य रेलवे को एक शिकायती पत्र लिखिए जिसमें से टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार का उल्लेख हो। ठीक है, तो चलिए इसमें से एक पत्र आपको करा देते हैं, लेकिन ये दो पत्र आप जरूर तैयार कर लीजिए। यही दोनों पत्र में से एक पत्र आपको कल के पेपर में जरूर देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, देखिए आप पत्र लिखेंगे, बस पत्र लिखते समय बस आप थोड़ा सा जो पैराग्राफ जिस हिसाब से लिखा जाता है उसको ध्यान देना है।
देखिए यहाँ पे सब, सबसे पहले लिखिएगा परीक्षा भवन, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा प्रयागराज, अपना कोई भी जिला जैसे गाजीपुर, प्रयागराज, आगरा, ऐसे लिख लीजिएगा। यहाँ पे अपना दिनांक डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे अपने मित्र को लिखना है तो मित्र के बारे में लिखिएगा प्रिय मित्र। अब यहाँ पे देखिए आपको पेपर में यहाँ पे नाम नहीं लिखना रहेगा, सिर्फ एक्स वाई जेड कुछ अक्षर डाल दीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा नमस्ते। फिर इसके बाद अपने बारे में यहाँ पे लिखिएगा कि आशा करता हूँ तुम सकुशल होगे, कल ही तुम्हारा पत्र मिला, मुझे यह जानकर प्रसन्न हुई कि तुम्हारी परीक्षा समाप्त हो गई है तथा विद्यालय ग्रीष्मकाल अवकाश के उपलक्ष्य में 30 जून तक के लिए बंद हो गया है। मैं मेरी बहुत दिनों से यह अभिलाषा था अभिलाषा थी कि तुम्हें कुछ दिनों के लिए अपने पास बुलाएं, परंतु तुम्हारी परीक्षा एवं पढ़ाई का विचार कर ऐसा नहीं कर पा रहा था। अब तुम्हारी परीक्षा समाप्त हो गई है और विद्यालय भी बंद हो गया है, अतः मैं तुम्हें अपने घर आने का सप्रेम निमंत्रण प्रेषित करता हूँ। यद्यपि मेरा घर छोटे से नगर में है, फिर भी इसकी कोई कई विशेषताएं हैं। इस नगर में अनेक दर्शनीय एवं पर्यटक स्थल हैं। इस नगर का एक एक कोना अपने नैसर्गिक सौंदर्य से परिपूर्ण है। ठीक है, मुझे पूरा विश्वास है कि तुम निश्चित रूप से मेरे निमंत्रण को स्वीकार करोगे। हम तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। आने से पूर्व यहाँ पहुँचने की तिथि से अवगत कराना, जिससे मैं तुम्हें तुम्हें लेने स्टेशन पर आ सकूँ। अब यहाँ पे तुम्हारा मित्र एक्स वाई जेड यहाँ पे कुछ डाल दीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप पत्र देखिए, कोई भी पत्र आपको लिखना होगा, बस यहाँ पे पैराग्राफ आप ध्यान दीजिए, परीक्षा भवन प्रयागराज, यानी कि यहाँ पे आपको ये लिखना पड़ेगा। बस ये पैराग्राफ बस इतना याद रहे। इसके बीच में आप अपने मन से जो आपके जिस पे पत्र पूछा रहता है वही पत्र के बारे में बीच में लिखना रहता है, और लास्ट में यहाँ पे तुम्हारा मित्र एक्स वाई जेड लिख सकते हैं कुछ भी। तो इस तरह आपको पत्र लिखना रहेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप चाहे आप देखिए यहाँ पे पत्र लिखना है तो वही आप चाहे निरीक्षक, टिकट निरीक्षक के खिलाफ आपको शिकायत दर्ज करना है तभी पे आप यहाँ पे कोई भी रेलवे स्टेशन लिख दीजिएगा, रेलवे, ठीक है, बता देते हैं रेलवे स्टेशन, स्टेशन यहाँ पे लिख लीजिएगा गाजीपुर, यहाँ पे दिनांक डाल दीजिएगा अपना, और यहाँ पे ठीक है दिनांक डाल दीजिएगा, और यहाँ पे अपना नमस्ते जिसको लिखना होगा, किसको लिखना है, मध्य रेलवे का तो लिख दीजिए मध्य रेलवे, मध्य रेलवे, रेलवे, ठीक है। फिर लिख दीजिएगा नमस्कार, फिर यहाँ से अपना लिखना, पत्र अपना लिखना स्टार्ट कर दीजिएगा। तो ये पैराग्राफ एक होता है, एक पैराग्राफ में यदि आप लिखते हैं तो आपको पूरे एग्जाम में नंबर मिलता है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जितने भी प्रश्न थे सभी प्रश्नों का रिवीजन करा दिए हैं। इन प्रश्नों में से आपको मैक्सिमम सवाल कल के पेपर में सवाल देखने के लिए मिलेगा। इस प्रश्न पत्र को यदि आप देख के जाते हैं तो दूसरे छात्रों की तुलना में आप कई स्टेप आगे होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको जितने भी प्रश्न थे जो एक प्रकार से यूपी बोर्ड के द्वारा पहले ही से पेपर में क्वेश्चन जो है तो वायरल कर दिए जाते हैं, जिसे आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आपको पहले बता चुके हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।